Hey you all, this is your friend Erica and you're watching Tricket Insomnia. Tricket की हर खबर मिलेगी इथर. Australia ने श्रिलंका को हरा दर्ज की विश्व कब 2023 में अपनी पहली जीट. Adam Blampa की फिरकी में पसे श्रिलंकाई बल्लेबास. क्या श्रिलंका के कप्तान शनाका का चोटिल होकर बाहर होना श्रिलंका को खल गया? चलिए जानते हैं इस वीडियो में क्या हुआ कल के मैच का हर. World Cup 2023 का चोटवा मुकाबला लखनों के एकाना स्टेडियम में खेला गया. ये मुकाबला श्रिलंका और उस्टेलिया के बीच में था, जिसमें श्रिलंका ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबासी करने का फैस्टा किया. श्रिलंका के लिए ओपनिंग करने आये पाथुम निसंका और कुसल परेड़ा. जिसके बाद आये कुसल मेंडिस. निसंका को आउट होने के बाद कुसल परेड़ा ने तेज गती से रन बनाने शुरू किये. लेकिन वो भी 88 रनों के निजी स्कोर पर अपना विकेट खो बैठे. उनके अलावा कुई भी खिलाडी जादा देरता क्रीस पर नहीं टिक सका. और सदीरा समर विक्रिमा ने 8, चरितस लंका ने 25, धननजे डिसिवा ने 7, जुनित वेलालेज ने 2, चमीका करुणा रतने ने 2, और लहीरू कुमारा ने 2 रन बनाए. शिर्लंका की टीम ने 43.3 ओवरों में अपने सारे विकेट खोकर 209 रन बनाए. और अस्ट्रेलिया के लिए अडेम जांपा ने 4, मिचल स्टार्क और पैट कमींस ने 2-2 और ग्लेन मैक्सल ने 1 विकेट लिया. जिसके बाद आए स्टीव स्मिद भी अपना खाता नहीं कुल सके और दिल्शान मदुशंका का शिकार बने. और उसके बाद आए मारनेस लाबुशेन. लाबुशेन ने समभलते हुए पारी को समभाला और मिचल मार्श के साथ 57 रनों की साज़ेदारी की. मिचल मार्श 52 रनों के निजी स्कोर पर रन आउट हो गए. जिसके बाद आए जॉश इंगलिस ने लाबुशेन के साथ मिलकर पारी को समभाला और पारी को आगे बढ़ाया. 158 रनों के स्कोर पर लाबुशेन 40 रनों के निजी स्कोर पर दिलशान मदुशंका का शिकार बने. फिर आए मैक्सवर्ण लेकिन उनका साथ दे रहे जॉश इंगलिस 58 रनों के निजी स्कोर पर डुनित विलालेज का शिकार हो गए. फिर आये मार्किस स्टोईनिस और उन्होंने 20 रनों की शानदार पारी खेली मैकसर ने भी 21 गेंदों में 31 रन बनाए और अपनी टीम को जीत दिलाई और अस्ट्रेलिया की टीम ने 35.2 ओवरों में 5 विकेट खोकर 215 रन बनाकर मैच को अपने नाम किया श्रिलंका के लिए दिल्शान मदुशंका को तीम और दुन तविला लेज को एक विकेट मिला और इसी के साथ आस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कब 2023 में अपना पहला मैच जीत लिया वहीं श्रिलंका की टीम का खाता भी नहीं खुला है और इसके साथ ही आपको बताते चले कि अब आज वर्ल कब में साथ अफ्रीका और नेधरलेंड्स के बीच मुकाबला खेला जाएगा यह मुकाबला धर्मशाला के HPCA स्टेडियम में खेला जाएगा इस मुकाबले में कौन होगा विजय कॉमेंट्स में ज़रूर बताएगा तो यह थी वर्ल कब से जुड़ी अब तक की अपडेट चलिए तो आप मिलते हैं आप से क्रिक्ट की दुनिया की नई खबर के साथ अब क्रिक्ट इंसॉम्णिया पे जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकां को जरूर दबा दे अब इसके साथ ही आप सारी अपडेट हमारी आप पर भी पासकते हैं बस जाएए प्ले स्टोर पे और सर्च कीजे क्रिक्ट इंसॉम्णि झाल झाल